नमस्कार दोस्तों मैं आनंद बहुत दिनों के बाद आप उसे यूट्यूब के माध्यम से जुड़ा हूँ अभी बहुत सारी लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया लाइक किया बहुत सारे कमेंट्स उन्होंने किये और उनके स्पेशल विक्रेस्ट पर उन्होंने करता हूँ अपनी बात को मैं शुरू करूं से पहले सबसे पहले जो अभी देश में एक चर्चा का विशय बना हुआ है कि हमारे भारत वर्ष की जो बेटी है मनु भाकर जिनका नाम है उन्होंने ओलंपिक में हमारा देश का नाम रौशन किया वह भारत की तरफ से पहली ऐ ऐसी महिला बन गई जो 20 सालों के बाद उन्होंने ओलंपिक में शूटिंग की खेल में उन्होंने क्वालिफाए की तो जब इन सारी बातों को मैं पढ़र रहा था और सोच रहा था कि क्या इन्होंने यह जो कार्रे किया पैरिस ओलंपिक में जाकर देश के लिए जो मैडल जीतने का उन्होंने काम किया, यह सारी चीज़े करने का उन्हें जो गौरप राप्त हुआ, जो मौका उन्हें मिला, क्या इसके पीछे आरक्षन का हाथ है, किसी रिजर्वेशन का हाथ है, यह जो उपलब्धी उन्होंने हासिल की, क्या का सेशन चल रहा है और वहाँ जो हमारे लिडर अफ अपोजिशन है राहूल गांदी उन्होंने बड़े जोर शोर से एक बात को उठाई कि जातिये जनगन्ना होनी चाहिए मुझे एक बात समझ में नहीं आती है कि संसद में पार्लियमेंट में डेवलप्मेंट की बातों को छोड़ कर जातिगत जनगन्ना जाती पर चर्चा क्यूं होती है मुझे नहीं लगता कि विश्व में किसी भी बड़े प्लेटफॉर्म पर किसी को भी कोई रेकंगनीशन अगर मिली है तो उसे अपनी जाती की बदावलत रेक प्लेटफॉर्म पर आप जहां कहीं भी जाएंगे आपको रेकंगनीशन मिलेगा अप्रिस्येशन मिलेगा और मैडल हो या कोई भी चीज हो आप जरूर अपनी छंता के अनुसार उस चीज़ को हासिल कर सकते हैं लेकिन दुर्भाग्यवश हमारे देश में जो अभी राज जो लोग मुझसे भी जुड़े हुए हैं जो लोग यहां पर हैं YouTube पर देख पा रहा हूं बहुत सारे हमारे दोस्तों ने जोइन किया है कि आप लोगों को भी सोचना चाहिए जो नेता हैं जो राजनेता हैं जो POLITICANS हैं वो इन्टेंशनली जान कर आप लोगों से जाती की बात करते हैं क्योंकि वो जानते हैं कि उन्होंने कुछ काम तो किया नहीं, पांच सालों में जो उनका पिरियड होता है, उसमें उन्होंने कुछ काम तो किया नहीं, तो किन मुद्दों पे पब्लिक को डिवाइड करके रखो, पब्लिक को बाट कर रखो, जिससे कि वो उनसे सवाल जवाब ना करे जातिये अधार पर आप उसका वोट लेते हैं कभी भी इस बात की चर्चा नहीं होती कि कौन व्यक्ति अच्छा है कौन व्यक्ति बुरा है मगर जब वोट देने का टाइम आता है तो इन सब चीजों को वो जरूर समाज में विश की तरह घोलते हैं कि व ऑदा के पॉलिटीशन की बाद करूं गोविद्पूर के पॉलिटीशन की बात करूं तो उनमें इतनी योग्यता नहीं है कि वो अपने पढ़ाई की बड़ाए टांब आp लोगों से वोट माँसा क्या अपने काम के आधाग पर वोट मांसा कटे हैं अब हमारे वर्तमान व कोई अच्छा काम किया और इसके लिए जनता उन्हें वोट करें या उनसे पहले भी जो विधायक रहे हैं पिछले 50 सालों में पिछले 70 सालों की तिहास में गोविद्पूर में ऐसा कोई विधायक नहीं हुआ जिन्होंने बगैर कमिशन खोरी काम किया हो एक्सेप्ट अकेला एक ऐसा व्यक्ति हुआ हमारे पिताजी प्रफेसर केवी प्रशाद के अलावा गोविद्पूर को ऐसा कोई विधायक नहीं मिला जिन्होंने बगैर कमिशन खोरी काम किया हो और इसलिए आज भी बड़े मान सम्मान अगर्व के साथ लोग कहते हैं कि ऐसा कोई गाओ नहीं जहां प्रफेसर केवी का काम नहीं ऐसा कोई नेता नहीं हुआ जो बगैर कमिशन खोरी का उसने काम किया और प्रफेसर केवी प्रशाद जी ने ये करकर दिखाया कि बगैर कमिशन खोरी भी काम किया जा सकता है डिवलप्मेंट का काम किया जा सकता है समाज को अगर सर बना सफाई रहेगी, environment को clean रखना है, climate justice and summit की बात करते हैं, ये काम तो हमारे पिताजी ने 25 साल पहले ही शुरू किया था, मुझे याद है 1995 में उन्होंने बढ़ाओ, घटाओ, मिटाओ का नारा दिया था, तो उनकी जो vision थी, उनकी जो सोच थी, ये दर्शाता है कि आज के जो politicians है उससे आगे वो 25 साल आगे वो देख पाते थे, और इस वज़े से उन्होंने बढ़ाओ, घटाओ, मिटाओ का नारा दिया, उन्होंने तो 1905 में ही बोला, कि नशा खोरी मिटाओ, जिस काम को नितिश कुमार ने अब किया, वो तो 25 साल पहले ही उन्होंने बोला, उन्होंने अगीता के रूप में मिलता है, तो वो हमेशा समाज को कुछ अच्छा देने का प्रयास करता है, वो हमेशा चाहता है कि समाज में एक कॉंट्रविशन उनका हो, जिसे लोग याद करें, कि जब प्रॉफेसर कीवी प्रसाथ एजे विधायक थे, एजे MLA थे, तो उन्होंने गोविनपूर का विधास करने का काम किया, कहीं पर भी उन्होंने गोविनपूर की इतिहास में और गोविनपूर के लिए कभी उन्होंने ऐसा कोई काम नहीं किया, कि कोई व्यक्ति ये कह सकता है, कि उन्होंने कुछ बुरा काम किया, लोगों को लड़वाने का, खटवान का मिटाने का काम किया जातिय अधार पर बाटने का काम किया जितना हो सका उन्होंने डेवलप्पेंट का काम किया तो यह सारी चीज़ें हमें समझनी पड़ेगी कि किस व्यक्ति को हम चुनें फिर से 2025 में चुनाव आ रहा है और फिर से कुछ लोग गोविंदपूर में स्कूल कैसे आएंगे युनिवर्सिटी कैसे आएंगे स्पोर्स की फैसलिटी कैसे होगी लोगों को इंप्लॉइमेंट कैसे मिलेगा इन सब पर सोचने का अधिकार हमारा है यह हमारा काम है मगर अनफॉर्चनेटली बाहर के लोग आते हैं वो चुनाव के वक्त दारू मु कि सोचना शुरू करें यह आपका कर्तव्वश है गोविनपूर को आगे बढ़ाने का काम केवल पॉलिटिशन्स का ही नहीए हमारी जंता का भी है हमारे लोगोंका भी है क्योंकि सबसे ह्यां बृते हमारे लोगों को होता है आज हमारे गोविनपूर के नौजवानों को लिए दर दर भटकना पड़ता है। अगर भारत के किसी भी शेहर में अगर कहीं मजदूर की मौत होती है तो बिहार के मजदूर मरता है। कोई बेटा आज तक सांसद हुआ ही नहीं जुसे इस बात का दर्द हो कि नवादा का भी विकास होना चाहिए. As an MP, एक MP को इतना फंड आता है सांसद निधी में कि अगर वो चाहे, तो नवादा की सूरत बदल सकता है, तकदीर तस्वीर बदल सकता है, मगर उसे जब दर्द ही नहीं है नवादा के लिए, तो वो नवादा के लिए काम क्यों करेंगे? तो इन सारी बातों पर मैं सोचता हूँ, विचारता हूँ और प्रयास करता हूँ, अपने पिताजी के साथ मिलकर, हमारे नौजवान साथियों के साथ मिलकर, आरसीटी परिवार के साथ मिलकर, मैं हमेशा प्रयासरत रहता हूँ कि कैसे नवादा और गोविनपूर को आगे बढ़ाया जाए, तो आज जब मैं आप लोगों के साथ लाइव आया, तो मैं चाहता था कि कुछ चीजों को अपडेट करूँ, बहुत सारी नई चीजों की मैंने शुरुवात की है, गोविनपूर के लिए, नवादा के लिए, बहुत सारे नौजवानों को हमारे परियोजनाओ के बारे में, योजनाओ के बारे में पता है, बहुत सारे नौजवानों को हमारी तरफ से चलाय जा रहे ही, योजनाओ के वारे में नहीं पता है तो मुझे लगा कि आप लोगों से जुड़कर मैं बताऊं तो सबसे पहले मैं रोजगार की बात करता हूं क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि रोजगार हमारे नौजवानों के लिए बहुत ही इंपॉर्टन्ट है उन्हें रोजगार मिलना चाहिए हमा कहीं दूसरे राज्ये दूसरे जिले में जाकर भटकना ना पड़े और बिहारी रुपी गालियों का सामना ना पड़े बिहार से बाहर आप कहीं पर भी जाते हो तो जो भी नवजवान मुझे से जुड़े हुए हैं जो बिहार से बाहर रहते हैं उन्हें पता है कि आपको बिहारी रुपी गाली से अलंकृत किया जाता है आपको बिहारी कहकर भुकारा जाता है कहीं भाईया जी कहते हैं कहीं बिहारी कहते हैं और कहीं भी आपको मान असमान नहीं मिलता क्योंकि आपके रोजगाओं में आपके शहर में आपके जिला में आपके राज्य में कोई ऐस से रोजगार की वेवस्था नहीं है जिसकी वेज़े से आपको बाहर जाजा कर भढ़कना पड़ता है तो मैंने सबसे पहले अभी क्या किया है अपने Foundation के तहट मैंने नवादा जिला के करीब 50 नौजवानों को रोजगार देने का काम किया है यह 50 नौजवान जोकि जिनोंने अच्छी खासी पढ़ाई उन्होंने कर रखी है शिक्षा ले रखी है पचास नौजवानों को रोजगार देने का कर रहे किया है यह नौजवान में स साथ काम कर रहे हैं हमारा प्रयास है कि 50 की जो संख्या इसे बढ़ा कर कम से कम 200 से 200 तक की जाए तो ये 200 से 200 जो नौजवान जुड़ेंगे ये सारे नौजवान नवादा गोविनपूर के होंगे नवादा के किसी भी ब्लॉग के हो सकते हैं किसी भी विधान सवा के हो सकते है मेरी नजर में नवादा हमारी मात्री भूमी है, हमारा घर है, हमारी जो priority है, ऐसा नहीं कि किविल गोविदपूर के नौजवानों को ही हम employment और रोजगार देंगे, ये employment की जो विवस्था की जा रही है और हम आगे भी करेंगे, ये पूरे नवादा के लिए है, बगैर किसी जाती बगैर किसी धर्म को देखते हुए हम लोगों को रोजगार प्रोवाइट कराएंगे, क्योंकि जो मैंने अपने पिटाजे से सीखा है, जो हमारी परवरिश रही, जो हमारे माता पिता और हमारे गुरुवों ने सिखाया, उन्होंने हमेशा कहा है कि बगैर किसी भेदभाव जाती, धर्म को देखकर रोजगार नहीं दिया जाएगा, अगर आप में शैक्षनी की योग्यता है, आप में ये काबिलियत है कि आप अच्छी तरीके से अपना काम कर सकते हैं, तो आपको हमसे जुडने का जरूर मौका दिया जाएगा, हमारी जो टीम अभी गाओं गाओं जाकर लोगों से मिल रही है, आप लोगों को बताएगी कि किस तरीके से आप हमसे जुड सकते हैं, किस तरीके से आगे भी आप जुड कर काम करते रहेंगे, और आने वाले वक्त में अभी नवादा में हम 5,000 महिलाओं के साथ जुड कर काम करेंगे, इन 5,000 म बदद भी करेंगे और इन महिलाओं को आगे ये जो 5000 महिलाएं होंगी पूरे नवादा जिला के हर गाउं से इन महिलाओं का सेलेक्शन किया जाएगा और इन्हें किसी न किसी employment policies में हम जोड़ेंगे और आगे भी ये देखेंगे कि इन महिलाओं को कैसे सही माइनों में जब ह है यह हमारे foundation की तरफ से किया जाएगा जिससे कि उन्हें रोजगार भी मिले वो पढ़ाई भी कर पाएं और अपने पैरों पर खड़ी होकर कलको घर से बाहर निकलकर उन्हें रोजगार करने की अगर आवशक्ता भी पड़े तो वो इतनी independent हो कि वो रोजगार कर सकती है अ अगर मनु भाकर के माता पिता ने भी अगर अपनी बेटी को अगर यह opportunity नहीं दी होती तो आज हमारी यह जो बेटी है मनु उन्होंने देश का जो नाम रोशन किया उन्हें यह मौका नहीं मिलता मगर दुर्भाग्य से हमारे नवादा में हमारे बिहार में खेल की कोई भी facility नहीं है खेल कुद की कोई facility ही नहीं है आज तक बिहार का कोई बेटा या बेटी नहीं हुई जिसने ओलंपिक में एक पदक जीता हो हमारी पार्टी की यह प्रात्मिक्ता होगी कि जिस दिन भी हमारी पार्टी का कोई व्यक्ति विधान सभा और लोग सभा में जीत कर हैगा हमारी पार्टी की यह प्रात्मिक्ता होगी कि नवादा में एक अच्छा सा stadium खुले जहां पर हमारे नौजवानों को खेलने की facility रहेगी उनके लिए guide होंगे उनके लिए coach होंगे और आपको केवल दूसरों के लिए तालिया बजाने के आशक्ता नहीं मैं Facebook पर देख stadium के facility होगी coach रहेंगे जिससे कि हमारे नवादा और हमारे बिहार का बेटा भी Olympic जैसे बड़े platform पर जाकर हमारे बिहार का नाम रोशन कर पाए आज तक आज तक के इतिहास में ऐसा नहीं हुआ कि बिहार का कोई व्यक्ति बिहार की कोई महिला बिहार का कोई बेटा Olympic जीत पा facilities नहीं है कोई अच्छा stadium नहीं है और इसके पीछे यह है कि बिहार के जो नेता हुए जो politicians हुए इसले 35 सालों से जो politicians बिहार को और उससे पहले भी जो politicians बिहार को rule कर रहे हैं जिनकी यहां सरकार हैं उन्होंने कभी चारा खाने पे ध्यान दिया तो कभी किसी ने पूल गिर आने पर यह focus किया कभी किसी ने यह प्रयास देगी कि कैसे यहां एक अच्छा stadium बने कैसे हर district में stadium बने हर block में हमारे नौजवानों को खेलने के लिए facility रहे तो हमारी यह party की प्रात्मिक्ता रहेगी कि हम अपने नौजवानों को कैसे आगे ले जाने का प्रयास करेंगे उन उनको अलग-अलग coach और इन सारी facility से जोड़ पाएंगे तो यह भी एक हमारी facility है दूसरी जो एक आप लोगों को update में देना चाहता था यह बहुत important update है कि हमारा जो नवादा जिला है 70 से 80 प्रतिशत लोग कृष्टी पर उनका जो जिवी को पारजन है जो उनके livelihood है यह खेत को यह बता पाए कि कौन सा खाद उन्हें देना चाहिए कौन सी बीज को उन्हें इस्तमाल करना चाहिए किस समय कौन सा बीज लगाने से उनकी पैदावार बढ़ेगी कौन सा fertilizer कौन सा pesticide उन्हें इस्तमाल करना चाहिए कौन से seed उन्हें लगानी चाहिए इन सारी चीजों के लिए हमने अपनी एक नई कमपनी शुरू की है जिसका नाम उर्वरा है अभी गोविंदपूर में हमने इसके दो आउटलेट अल्डेडी इसकी दो दुखाने आ चुकी है गोविंदपूर और कोरियोना में तीसरी आउटलेट इसकी नालंदा जिला में है हमारा प्लैन है कि बिहार में ऐसे तीन हजार दुकाने होंगी हर दुकान में एक नौजवान को रोजगार दिया जाएगा तो हमारी जो प्राथमिक्ता हमेशा ये रहेगी कि नौजवानों को रोजगार कैसे मिले तो इन दुकानों की तरब से भी नौजवानों को रोजगार दिया जाएगा इन दुकानों में भी अभी जो लोग काम कर रहे हैं वो नवादा जिला के हैं, कोई वारसली गंज का है, कोई गोविनपूर का है इन दुकानों में काम कर रहे हैं, उन्हें हमने रोजगार दिया है और हमारा प्रयास रहेगा कि नवादा और गोविनपूर के बच्चों को ज तो हमारी कंपनी की तरब से आपको वो अपॉर्चिनिटीज दी जाएगी और इस कंपनी के माध्यम से अभी बहुत जल्द हर ब्लॉक में उर्वरा के शॉप्स ओपन होंगे जहांकि जिन शॉप्स से आपको सस्ते दर पर सबसे अच्छी क्वालिटी के सीट्स जिसे हम क्वा बजारी होती है गलत और उचे दामों पर आपको बेचा जाता है वो हम आपको गौर्वर्मेंट के रेट पर फटिलाइजर्स आपको अविलिवल कराएंगी और हम कल इस चीज़ की भी व्यवस्था करेंगे कि जो किसान धान उप जाते हैं और जिन किसानों को पैक्स में ज जो गौर्मेंट ने दिया है मिनिममम सेलिंग प्राइस पे आपको वो पैसे हाथों हाथ मिले इन सारी चीजों की मैंने प्लैनिंग की है अगले एक से दो साल में आप देखेंगे कि जमिन पर ये सारी चीज़े उतार दी जाएंगी ये सारी चीज़े आप लोगों को हासिल रहेंगी और हमारे किसानों को कहीं पर भी जाकर परिशान होने की आवशक्ता नहीं होगी घर गर होम डिलिवरी की मैं फैसिलिटी कर रहा हूं जो हमारी कमपनी है उसका अपना एप्लिकेशन शुरू हो रहा है उस एप्लिकेशन के माध्यम से आप वो घर बैठे फर्टिल होंगे मजबूत होंगे तो हमारा गोविंदपूर खुश्याल होगा जब 80 पृतिशत लोग हमारे गोविंदपूर नवादा के लोग खेती पर आस्रिक है तो उनको जरूर कहीं न कहीं उनकी फार्मिंग को हमें इंप्रूव करने की कोशिश करनी चाहिए जिससे कि जो उन बनूँगा तभी ये सारी चीजों को मैं शुरू कर सकता हूँ इसके लिए इन सभी कामों को करने के लिए आप लोगों के अशिरवात से आपके प्यार से आपके स्ने से और माता पिता के अशिरवात से मुझे में इतनी चंबता है कि हम मैं अपने नवादा और किया हमने जो सीखा हमने जो देखा उन सारी चीजों को मैं अपने गोविंद पूर जो मेरी जन्म स्थली है वहां तक पहुंचाने का काम करूँगा मेरा यही मकसद है और इसमें सबसे पहले हमारे किसान और हमारे नौजवानों के लिए जो मैं काम कर रहा हूं इनमें अनवर कर अगले छे मैने एक साल तक हम से काम करेंगे इसके अलावा भी जो अभी एक सो और नौजवानों को भी हमें भरती करनी है अपनी फांडेशन में उनको भी बहुत जल्द हम अपने कारे से जोड़ेंगे पांच चार महिलाओं को सेलेक्शन और डी शुरू कर दिया गया है हमारी जो टीम के लोग हैं हर दिन गाओं में जा रहे हैं वो सेलेक्शन कर रहे हैं उन्हें भी हम जोड़ने का काम करेंगे और इस तरीके से जब सारी चीजों पर हमारी जो बेचिया हैं हमारी जो नौजवान हैं हमारे जो किसान हैं सब को जोड़ कर तब जाके हमारा गु उसे अगर नवादा और गोविनपूर को छोड़ दिया गया तो ये politicians कभी भी हमारे गोविनपूर और नवादा के लिए कुछ नहीं करेंगे क्योंकि उनका तो केवल अकेवल मकसद ये है कि कैसे कमिशन खोरी की जा सकती है कैसे घूस खोरी की जा सकती है जितने भी MLAs और MPs नवादा के हैं जितने भी हैं सभी 10 प्रतिशत 20 प्रतिशत 30 प्रतिशत 40 प्रतिशत कमिशन लेकर काम करते हैं और उन्होंने सिस्टम को इतना करप्ट बना दिया है कि यही सिस्टम ब्लॉक में भी है आप अगर ब्लॉक में कोई काम कराने जाएं कोई प्रमान पत्र बनाने जाएं कुछ भी करने जाएं तो वीडियो से लेकर DM तक सबों को करप्ट कर दिया गया है क्योंकि हमारे जो कोई करते हैं और कमिशन खोरी करते हैं तो इन एड्मिनिस्टेशन को इन यह जो एड्मिनिस्टेटर हैं इने को भी कमिशन खोरी करने के लिए बात दे करते हैं हर स्कूल में अभी मैं SMC से समझना चाहूंगा कि स्कूल के विकास के लिए उन्होंने क्या प्लैन बनाया है हर SMC में टीचर्स को AOP बनाना पड़ता है तो अभी मैं जिस गाउं की भी विजिट करूँगा मैं वहां के Headmaster से वहां के स्कूल से यह समझने का प्रयास करूँगा कि आपका AOP क्या है आपने स्कूल के आया जाए लोगों से आप सवाल करना शुरू करें और खास करके इन करप नेताओं से जब आप पूछना शुरू करोगे तो फिर इनकी भी आखे खुलेंगी कि जब हम वापिस चुनाओं में जाएंगे तो जनता इतनी जागरूप हो गई है कि वह उनसे सवाल करेगी कि आपने पांच सालों में क्या किया जिन नेताओं ने आपसे जूटे वाइदे किये थे कि गोविद्पूर रोह कवाकोल की धर्ती दूधिया रोश्णी से नहला जाएगी कब काकोलत का विकास होगा अच्छी-ची सड़के बनेंगी लोगों को रोजगार मिलेगा नौजवानों को रोजगार मिलेगा हम सैलरी नहीं लेंगे हम उस सैलरी से लोगों को development का काम करेंगे मैं पूछना चाहता हूँ कि क्या गोविंपूर की सड़के दुधिया रोष्णी से नहा गए, क्या सारी सड़के बन गई, आज भी ऐसी कई गवाओं हैं गोविंपूर में जहां सड़के नहीं पहुंची है, वहाँ आज भी लोगों की मौत हो जाती है, अगर वहाँ उन्हे पीचल की कोई फैसिलिटी की आवशक्ता पड़ती है, तो उनको सही समय पे मेडिकल फैसिलिटी नहीं मिलती है, जिसकी वज़ासे कई लोग दम तोड़ देते हैं, तो यह वाज़े नेताओं से आपको पूछना पड़ेगा, लड़ना पड़ेगा, कही न कहीं क्रांती ला में पेपर को देख कर पढ़ने की आवशक्ता नहीं हो, मैं देखता रहता हूं, कुछ लोग विधासवा में खड़े होकर सवाल तो जरूर करते हैं, मगर उस दो लाइन को सवाल करने के लिए भी उन्हें देख कर पढ़ना पड़ता है, अरे आप जब वहाँ पर हैं, सही धंग से अपनी बातों को रखें, जोर शोर से अपनी बातों को रखें, दो लाइन बोलने के लिए अगर आपको पेपर देख कर पढ़ना पड़ता है, तो आपकी बातों को लोगों वहाँ के जो निता हैं, पॉलिटीशन्स हैं, जो मंत्री हैं, चिफ मिनिस्टर्स हैं, प आप विधान सभा सदन के पटल पर आप अपनी बातों को रख सके और अगर आप में इतनी चमता नहीं है तो चुनाओ लड़ना बेकार है क्या फायदा आप गाउं में रहें थोड़ी पढ़ाई लिखाई करें और जिस दिन लगता है कि आप दसलाइन बगार देखें धंग स अपनी बातों को रख सकते हैं तब जाकर विधान सभा और लोग सभा जाने का सपना रख देखें ना कि केवल कमिशन खोरी घूस खोरी करने के लिए आप विधायक और MP बनने का सपना देखने का काम करें आपके इन कृत्यों से हमारे नौजवान कापी पीछे जा रहे हैं तो आने वाले वक्त में हमारे जो नौजवान हैं हमारे ये जो टीम है ये गाउं गाउं जाकर लोगों को जागरुख करने का काम करेंगी बताने का काम करेंगी अवेर करेंगी कि आप अपने वोटों का अधिकार अपने वोट का जो आपका महत्तों है उसको सही तरीके से और इस बार एक सही व्यक्ति को चुड़ने का काम करें जो आपके गोविनपूर और नवादा को आगे ले जाने का काम करेगा। और इस बार नवादा के अलग अलग जगोविनपूर और नवादा के अलग अलग जगोव पर घूम रहे हैं आप उन्हें मिलकर अपने इस समस्याओं को बता सकते हैं और जहां कहीं जहां तक हमारी पार्टी की दौरा आपकी मदद करने का जो प्रयास है हम ज़रूर करेंगे और जो नौजवानों को रोजगार देने का आचार महिलाओं को आगे बढ़कर उनके इंप्लॉइमेंट, स्किल, डेवलोप्मेंट, कापैसिटी बिल्डिंग की जो का चलता रहेगा, अबही अलगले स्कूल में शचाले बनाने का जो काम चलता रहेगा, आप लोगी देखें, नहीं बन रहे है, आपके स्कूल में अगर किसी तरह के कोई कमी हो, अगर आपके आजू-बाजू, अगर कोई रोड बन रहा है, वो सही तरीके से नहीं बन रहा है, आप हमें बताने का काम करें, और उन सारी चुज़ों पर हमारी जो पाटी है, हमारा जो दल है, आपसे जुड़कर आपके समस्याओं को सदन में नहीं, मगर जिला से लेकर, रा पहुंचाएं, और हमें आपके सुझाओं का जरूर इंतजार रहेगा, बहुत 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 धन्यवाद, नेक्स टाइम फिर से जब मैं अवेलेबल आउंगा, यूट्यूब पे आउंगा, तो फिर से नई बातों पर चर्चा करेंगे, बहुत बहुत धन्यवाद, बहु